Hello everyone, welcome to my channel. आज है 20 दिसंबर और बहुत तेज़ ठंड है इस समय हमारे साइड। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि इस समय मेरे किचन गार्डन में क्या चल रहा है, क्या-क्या काम मैं आजकल कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा तो नहीं कर रही हूँ, थोड़ा बहुत जो भी कर रही हूँ वो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। और ये देखिए, ये है स्ट्रॉबेरी का प्लांट जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। ये एक प्लांट मैं लेकर आई थी और इससे मैंने कई सारे प्लांट लगा लिए। तो ये जो पुराना प्लांट है इसमें से मैं दो स्ट्रॉबेरीज पहले भी तोड़ चुकी हूँ और ये तीसरी है। एक एक करके पक रही हैं और जो नए प्लांट तैयार हुए थे उनमें भी अब फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। बिल्कुल छोटे-छोटे फ्लावर अभी आना शुरू हुए हैं। मैं आगे के वीडियोस में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बिल्कुल अंदर की तरफ है, अभी अच्छे से दिखाई नहीं दे रहे हैं। साथ में आज हम लोग हल्दी की हार्वेस्टिंग करेंगे। देखिए ये है हल्दी वाला गमला। ये शायद मई या जून में मैंने ये हल्दी इस छोटे गमले में लगाई थी, सिर्फ एक ही गमले में लगाई थी। तो लगभग छः महीने हो गए हैं। तो करीब छः सात महीने में हल्दी बिल्कुल रेडी हो जाती है। और क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं लगती है इसलिए मैं बस एक छोटे गमले में लगा लेती हूँ। और देखिए जब हल्दी रेडी हो जाती है तो उसकी पहचान ये है, इसके पत्ते सारे इस तरह से ड्राई होकर सारे झुक जाते हैं। तो आपको समझ जाना चाहिए कि हल्दी तैयार हो गई है। तो क्योंकि छोटा सा गमला है तो इसलिए मैं सारा इस गमले को उलट लूँगी और देखते हैं इसमें कितनी हल्दी बनी है। सिर्फ तीन चार गांठें ही मैंने लगाई थी, बहुत ज़्यादा नहीं लगाई थी। तो ये सारी मिट्टी हटा करके और इसमें से देखते हैं कितनी हल्दी बनी है। तो अगर आप भी हल्दी लगाना चाहते हैं तो बहुत आराम से अपने घर पर ही किसी भी गमले में लगा सकते हैं। और इस समय आपको मार्केट में कच्ची हल्दी मिल जाएगी, वो आप ले आइए और उसे बस आपको रख देना है अपने किचन में। और जब अप्रैल मई का महीना आएगा उस समय उसमें से स्प्राउट्स निकल आएंगे उन गांठों में से, और उन्हें आप फिर फिर मिट्टी के नीचे दबा दीजिएगा और आपके आपको ताज़ा हल्दी मिल जाएगी। और ये जो मेरी गांठें निकल रही हैं इसमें से मैं इसी में से सारी यूज़ कर लूँगी, तीन चार गांठें रख लूँगी। और उसके बाद मई के मंथ में जब उसमें उनमें स्प्राउटिंग होने लगेगी तो उसके बाद मैं फिर से इसी गमले में या फिर किसी और गमले में लगा दूंगी। तो मैं अभी दो तीन साल से यही कर रही हूँ, इन्हीं में से मैं दो तीन गांठें बचा लेती हूँ और उसके बाद मैं उन्हें फिर से लगा लेती हूँ। और अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो इस समय आपको मार्केट में बहुत ईजीली ये हल्दी अवेलेबल हो जाती है सब्ज़ी मार्केट में, वहाँ से आप ले आइए और उसके बाद मई जून के महीने में आप लगा सकते हैं। और हल्दी की बिल्कुल भी केयर करनी नहीं होती है, बस आप एक गमले में लगा करके भूल जाइए। भुरभुरी मिट्टी में लगाइए आप इसे, मिट्टी थोड़ी आ, आ, मतलब सॉफ्ट होनी चाहिए तभी इसकी गांठें अच्छी तरह बनेंगी, हार्ड नहीं होनी चाहिए। और आपको किसी तरह की बीच बीच में कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं है, पानी भी बहुत ज़्यादा नहीं देना है, दो तीन दिन में एक बार आप पानी दीजिए और जब आपकी हल्दी तैयार हो जाती है तो हार्वेस्ट करने से पहले आप लगभग एक वीक पहले पानी देना बंद कर दें। अभी जब मुझे लगा था कि हल्दी तैयार हो गई है, पत्ते सूखने लगे हैं तो एक वीक से मैंने पानी नहीं दिया है। मिट्टी थोड़ी ड्राई हो गई है और अब मैं इसे हार्वेस्ट कर रही हूँ। किसी तरह की आपको बीच में कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं है। शुरू में आप गोबर खाद वगैरह तो मिट्टी में मिलाते ही हैं, मिट्टी हमारी अच्छी होती ही है। बस उसे में आपको हल्दी की गांठें लगा देनी है और बस छः सात महीने में आपको ताज़ी हल्दी मिल जाएगी। और ये देखिए, तीन या चार मैंने छोटी छोटी गांठें लगाई थी और ये इतनी हल्दी मुझे मिल गई है। बहुत ज़्यादा हल्दी यूज़ नहीं होती, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं लगाती हूँ। और अब हम इसे अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लेंगे। एक बार तो मैं इस पानी से इसकी मिट्टी निकाल रही हूँ और उसके बाद मैं इसे नल के नीचे बिल्कुल साफ़ पानी से अच्छी तरह से धो लूँगी। और देखिए, ये सारी हल्दी मैंने अच्छी तरह से वॉश कर ली है और कितना सुंदर पीला कलर लग रहा है। और अब ये जो गमला है जिसमें से ये हल्दी निकली है, इसकी मिट्टी को हम वापस से भरेंगे। और ये मैं एक बार फिर से आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ कि मैं गमले किस तरह से भरती हूँ, जिससे कि बिल्कुल फ्री में हमारी मिट्टी एकदम से न्यूट्रिशियस हो जाती है, बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कुछ नए व्यूअर्स हैं, उन्हें भी थोड़ा आइडिया लग जाएगा। तो देखिए, ये गमले के नीचे होल के ऊपर मैंने ये दिया रख दिया है और मैंने किचन वेस्ट लिया है मिट्टी को तैयार करने के लिए, सब्ज़ी फलों के छिलके ले लिए हैं और बिल्कुल फ्री में हमारी बहुत अच्छी मिट्टी तैयार हो जाती है। तो सबसे पहले मैं इसमें उसके ऊपर थोड़ी सी मिट्टी डाल दूँगी और इसके बाद जो ये हल्दी का प्लांट निकला है, जो ये सूखे पत्ते, जड़े वगैरह हैं, ये सारा का सारा मैं इसमें दबा दूँगी। क्योंकि ये पत्ते सूख चुके हैं, बिल्कुल ब्राउन कलर के हो गए हैं, ये ब्राउन वेस्ट का काम करेंगे। कॉम्पोस्टिंग के लिए ब्राउन और ग्रीन वेस्ट की ज़रूरत होती है तो ग्रीन के लिए तो हमने किचन वेस्ट ले लिया है और ब्राउन वेस्ट का काम ये सूखे पत्ते करेंगे। तो जितने भी सूखे पत्ते हैं और भी आपके गार्डन में अगर सूखे पत्ते हैं तो सारे के सारे आप इसमें गमले के नीचे दबा दीजिए, आपका कचरा भी सारा का सारा ठिकाने लग जाएगा और आपकी मिट्टी भी अच्छी हो जाएगी। तो मैं तो हमेशा यही करती हूँ, झाड़ू लगाने के बाद भी जब गार्डन में झाड़ू लगती है उसके बाद जो कचरा वगैरह निकलता है, सूखे पत्ते वगैरह निकलते हैं, वो अलग से बाल्टी में भर देती हूँ और मैं गमलों को भरने में इस तरह से यूज़ कर लेती हूँ। तो ऊपर मैंने थोड़ी सी मिट्टी डाली है और अब मैं जो ये किचन वेस्ट है इसे इस गमले में भर दूँगी नीचे की साइड। देखिए इतनी मिट्टी डाल करके अब मैं इसमें किचन वेस्ट डाल दूँगी और ऊपर से फिर मैं सारी मिट्टी इसके ऊपर डाल करके गमले को अच्छी तरह से भर दूँगी और बस अब इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये तैयार गमला मैं साइड में रख दूँगी और जब मेरा मन होगा, मुझे कोई प्लांट लगाना होगा, तब इसमें मैं प्लांट लगा लगा लूँगी और इसके बाद इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। मिट्टी के नीचे दबे दबे ये सब कुछ अपने आप डिकम्पोज हो जाएगा।
तो देखिए, मेरा तो गमले भरने का यही तरीका है जो कि मैं सालों से इस्तेमाल कर रही हूँ। छोटा गमला है, उसकी मिट्टी मैं पलट सकती हूँ तो इस तरह से पलट लेती हूँ तो ज़्यादा अच्छा है, मिट्टी भी ऊपर नीचे हो जाती है। और बड़े गमले हैं, जैसे कि मेरे पास थर्माकोल बॉक्सेस हैं जिन्हें मैं नहीं पलट सकती तो उसमें मैं कोशिश करती हूँ कि आधी मिट्टी मैं बाहर निकाल लूँ, उसके बाद मैं किचन वेस्ट की लेयर बिछा दूँ और फिर ऊपर से मैं सारी मिट्टी से उसे कवर कर दूँ। तो बस इस तरह से ये रेडी हो गया हमारा गमला। और हम देख लेते हैं क्या क्या अभी तैयार हुआ है। देखिए ये टब में जो ये गलती से चुकंदर लग गए थे ये एक चुकंदर तो ये मैंने निकाल लिया है, बाकी तो सारे छोटे हैं अभी और मुझे नहीं लगता कि वो अच्छे से बड़े होंगे। इसका थोड़ा साइज़ ठीक है तो चलो ये यूज़ हो जाएगा। तो इसे अब हम धो लेंगे। और इसके अलावा जो मूली का गमला मैंने आपको दिखाया था, वो मूली मैं रोज़ एक दो एक दो हार्वेस्ट कर रही हूँ, जितने मुझे ज़रूरत होती है बस मैं उतनी ही निकाल के ले जाती हूँ। तो आज भी मैं दो तीन मूली सोच रही हूँ निकाल लूँ। तो बस जो थोड़ी मोटी मोटी दिख रही हैं उन्हें मैं छाँट छाँट के निकाल लेती हूँ और इससे जो और मूलियाँ हैं उनके लिए स्पेस बनता जाता है। तो इतनी ज़्यादा घनी मूली लगानी नहीं चाहिए थी, लेकिन इस बार मैं थोड़ा ध्यान नहीं दे पाई, इसलिए ये ज़्यादा घनी हो गई, नहीं तो सारी मूली बहुत लंबी लंबी बड़ी बड़ी बनती। लेकिन घनी लगने की वजह से इनका साइज़ छोटा रह गया है। लेकिन कोई बात नहीं, हम बढ़िया ऑर्गेनिक है, अपने हाथ से उगाया हुआ बिना किसी केमिकल खाद के। छोटा बड़ा कैसा भी साइज़ हो, लेकिन काफ़ी टेस्टी लगती है घर की लगाई हुई सब्जियाँ। और अभी बहुत तेज़ ठंड है और इस समय आप किसी भी तरह की भाजी अपने गमलों में लगा सकते हैं। लाल भाजी हो या पालक, धनिया, सरसों, मेथी बहुत अच्छा हो जाएगा इस समय। तो इस समय पर भी आप बुआई कर सकते हैं बहुत आराम से। इसके अलावा आप मूली वगैरह भी लगा सकते हैं अभी, वो भी हो जाएंगी अभी। एक डेढ़ महीने में ही मूली तो तैयार हो जाती है। इसके अलावा देखिए ये करेले की बेल ही अपने आप निकल आई थी, तो फिर मैंने इसे थोड़ा सा सपोर्ट दे दिया और चढ़ा दिया है। और ये करेले फलने भी लगे हैं। जो मैंने किचन वेस्ट डाला था उसी में करेला पका हुआ होगा शायद, और उसी की वजह से देखिए ये अपने आप करेले का पौधा निकल आया था। तो मैंने इसे फिर नहीं हटाया और मैंने इसे ऐसे सपोर्ट दे दिया। और इधर जो मैंने मटर और टमाटर लगाए थे वो तो सारे बंदरों ने साफ़ कर दिए हैं। और ये जो मटर में देख रहे हैं आप, ये जो छोटी छोटी फलियां बची हुई थी ये अब दोबारा बड़ी हुई हैं। पहले की तो सारी की सारी बंदर सारे ही खा के चले गए थे। और ये टमाटर भी सारे ही झाड़ दिए थे। ये दोबारा से जो छोटे टमाटर थे वो बड़े हुए हैं। और अब शायद देखो ये भी पक पाएंगे या नहीं, या उससे पहले बंदर तोड़ लेंगे। जो भी होगा, पकेंगे तो हम तोड़ लेंगे, नहीं तो वो लोग तोड़ लेंगे, और क्या होगा। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.